हेलो एवरीवन, नमस्ते, welcome back to just simplify. तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज की इस video में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ साड़ी organization से रिलेटेड कुछ टिप्स। तो आइए video को स्टार्ट करते हैं। तो wardrobe organisation के ऊपर मैंने पहले ही एक video बना रखा है अपने चैनल पे, लिंक मैं सारे रिलेटेड वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो यहाँ मैं कर रही हूँ saree organization. तो यहाँ पे मैंने जो यहाँ पे रैक था उसे निकाल के मैंने अपने हस्बैंड की ड्रॉर में, wardrobe में लगा दिया है ताकि वो और भी कपड़े उनके उसमें आ सके। और इसके बाद मैं करूँगी अपने wardrobe को पूरी तरीके से खाली और उसके बाद इसकी थोड़ी बहुत Cleaning करूँगी। किसी भी चीज़ को ऑर्गेनाइज़ करने से पहले आप उसको अच्छी तरीके से जब खाली कर लेते हैं तो आपको एक आइडिया लग जाता है कि आपको क्या चीज़ कहाँ रखना है। तो यहाँ कपड़ों के ढेर आप देख सकते हैं मेरे बेड पे पूरे पड़े हुए थे। और यहाँ मैं कुछ हैंगर्स का यूज़ कर रही हूँ अपनी साड़ियों को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए। saree organization के लिए एंटी स्लिप हैंगर्स आते हैं मार्केट में, जो कि आपको ऑनलाइन अवेलेबल हैं। आप चाहें तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं, पर बिना एक भी पैसे खर्च किए हुए और नॉर्मल से हैंगर में कैसे हम अपने साड़ियों को ऑर्गेनाइज़ करें ताकि वो ज़रा सा भी फिसले ना, ये मैं आपको आगे शेयर करूँगी। तो यहाँ पे जितनी भी साड़ियाँ हैं उन्हें मैं यहाँ पे हैंग कर लूँगी, जो कि थोड़ी हल्की साड़ियाँ होती हैं जिन्हें हम डेली वेयर में भी यूज़ कर सकते हैं और हल्के फुल्के फंक्शन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो इन सब साड़ियों को मैं यहाँ पे अरेंज करके रख रही हूँ। और ये देखिए यहाँ पे ये एक साड़ी है जो काफ़ी स्लिपरी है और स्लिप कर जाती है हैंगर से। तो, तो इसके लिए मैं यहाँ पे एक हैक यूज़ करूँगी। सबसे पहले तो आप अच्छे से साड़ी को अपने हैंगर में फिक्स कर ले और उसके बाद हमें लेना है कपड़ों में लगाने वाला ये क्लिप, और इन क्लिप्स को हम दोनों साइड से साड़ी के साथ पकड़ के अटैच कर देंगे। और अब देखिए इस तरीके से जो मैं यहाँ पे अटैच कर रही हूँ, इस तरीके से जब आप अपने साड़ियों में हैंग क्लिप्स अटैच कर देते हैं तो साड़ियाँ बिल्कुल भी स्लिप नहीं करती हैं। और इस तरीके से आप अपने हैंगर्स को अरेंज करके रख सकते हैं। यहाँ पे मैं कुछ saree organizer परचेस किया था मैंने ऑनलाइन, तो ये काफ़ी अच्छा मुझे लगा। ये काफ़ी बड़ा भी है और इसमें काफ़ी सारे साड़ी आराम से आ जाएगी। आगे में थोड़ा ट्रांसपेरेंट सा प्लास्टिक लगा हुआ है जिसमें कि आपने कितनी साड़ियाँ रखी हैं, क्या है, वो सब विजिबल होगा आपको। और यहाँ पे मैंने सिंगल साड़ियों के लिए भी कुछ Organizer मंगाया था, पैकेट वाले जो आते हैं। तो जो भी मेरी हैवी साड़ियाँ हैं पार्टी फंक्शन वाली, उन्हें मैं अलग-अलग पैकेट में रख के ही इसमें डायरेक्ट इसे इसके अंदर रख दूँगी। तो इस वाले पैकेट में मैंने दो पार्टी वेयर हैवी साड़ियाँ रखी हैं और दोनों के बीच में मैंने एक पेपर लगा के रखा है जिससे कि दोनों एक साथ फंसे ना और जो एम्ब्रॉयडरी है वो भी ख़राब ना हो।
तो यहाँ पे भी देखिए, ये भी एक हैवी साड़ी थी तो इसे भी मैंने अलग से पाउच में रखा है और ये नेट की साड़ी है तो मैं इसे एज इट इज़ ऐसे ही यहाँ पे रख दे रही हूँ। अब इसके ऊपर से मैं एक पेपर लगा के रखूँगी। तो एक Organizer मेरा रेडी हो चुका है और अब मैं यहाँ पे दूसरा Organizer में साड़ियाँ रख रही हूँ। ये मेरा एक शॉल है जो मैं साड़ियों के साथ ही यूज़ करती हूँ तो इसे मैं साड़ियों के साथ ही रखती हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसे इस तरीके से रख दिया है दो साड़ियों के बीच में, जिससे कि दोनों साड़ियाँ आपस में अटैच ना हो। और यहाँ पे मैं कुछ पेपर्स का भी यूज़ करूँगी, पतले पेपर या पतले कार्डबोर्ड का भी आप यूज़ कर सकते हैं, साड़ियों के बीच में रख सकते हैं, जिससे कि आपकी साड़ियों की जो जरी वगैरह है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। सिल्क की साड़ियों को रखने के लिए मैं प्रेफर करती हूँ इस तरीके के शॉपिंग बैग या फिर आप कोई भी पुराना पिलो कवर ले सकते हैं, बस वो थोड़ा लाइट कलर का हो जिससे कि कलर वगैरह निकलने में कोई, निकलने का कोई डर ना हो। और यहाँ पे देखिए इस तरीके से छोटे छोटे पाउच में आप अगर साड़ियों को अरेंज करके रखेंगे हैवी साड़ियों को तो वो बिल्कुल भी फैलती नहीं है। कोशिश करें कि हर साड़ी के बीच में एक पेपर को आप ज़रूर से रखें। तो ये देखिए यहाँ पे दो पैकेट मेरे रेडी हो चुके हैं। तीसरे वाले पैकेट में मैं अपने सारे जितने भी पेटीकोट्स हैं साड़ी के, उन्हें मैं इस तरीके से रख रही हूँ। आप देख सकते हैं इस तरीके से रखने से क्या होता है कि आपको सारे कलर दिखते रहते हैं, कौन सी साड़ी के लिए कौन सा पेटीकोट आपको यूज़ करना है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखती रहती हैं। तो देखिए कितने अच्छे से सारे के सारे पेटीकोट्स इसमें अरेंज हो गए हैं। तो इस भी पैकेट को मैं रेडी कर लूँगी, पैक करके रख दूँगी। और यहाँ पे एक सिंगल जो साड़ी का जो पैकेट होता है तो वो मैंने यहाँ पे ले लिया है और इसमें मैं अरेंज करूँगी। सबसे पहले तो मैं इसमें नीचे में एक लाइनर लगा दूँगी इस तरीके से और इसके बाद इसमें मैं जितनी भी साड़ियों के ब्लाउजेज़ हैं उन्हें मैं साड़ियों के साथ नहीं रखती हूँ, उन्हें मैं अलग से रखती हूँ। तो यहाँ पे मैं जितनी भी साड़ियाँ, साड़ियों के ब्लाउज़ हैं वो सारे ब्लाउजेस को यहाँ पे अरेंज करके रख दूँगी। इनके बीच में भी आप छोटे छोटे पेपर्स लगा सकते हैं जिनके, जिनसे कि इनकी जरी वगैरह ख़राब ना हो। तो मैं, मैंने यहाँ पे सारे ब्लाउजेस को अरेंज कर लिया है। दो पैकेट में मैंने इसको अरेंज किया है। जितने भी ब्लाउज़ थे मेरे उन सभी को मैंने दो पैकेट्स में अरेंज किया है। ये दो साड़ी वाला पैकेट है, इसीलिए इसमें अच्छे से काफ़ी सारे ब्लाउजेस अट चुके हैं। तो यहाँ पे देखिए, अब चलिए इसे वार्डरोब में अरेंज कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे नीचे में लगा रही हूँ लाइनर। लाइनर लगाना हमें काफ़ी ज़रूरी होता है जिससे कि जो चीज़ें होती हैं वो उसमें चिपकती नहीं है, क्योंकि नीचे सनमाइका लगा होता है तो जो Organizer है वो उसमें चिपक सकता है। तो एक के ऊपर एक करके मैंने तीनों रख दिया है। सबसे ऊपर मैंने पेटीकोट वाले बॉक्स को रखा है और साइड में मैंने दोनों ब्लाउज वाले पैकेट को रख दिया है। तो देखिए कितना अरेंज लग रहा है और कितना विजिबल भी हो रहा है। जो भी साड़ियाँ आपको चाहिए आराम से आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा पैकेट पैकेट निकाल करके, और सारे सारा कुछ आपको आराम से विजिबल रहेगा। आपकी आंखों के सामने चीज़ें रहती हैं तो वो कभी भी ख़राब नहीं होती है वार्डरोब, वरना एक चीज़ निकालने के चक्कर में दूसरी चीज़ इधर उधर हो जाती है। तो देखिए कितना अच्छे से ये हमारा साड़ी वाला जो वार्डरोब है वो अरेंज हो चुका है। और ये मेरी एक बनारसी साड़ी है जो मैंने बनारस से ली थी, तो इसे भी मैं इसी तरीके से डब्बे में पैक करके रख दूँगी। आने वाले ब्लॉग्स में मैं अपन मैं ये साड़ी का रिव्यू ज़रूर शेयर करूँगी आपके साथ। और अगर आपको मेरी साड़ियों के कलेक्शन देखने हैं तो प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं ज़रूर इसके ऊपर भी एक video बनाऊंगी जिसमें मैं अपनी सिर्फ साड़ियों के कलेक्शन आपके साथ शेयर करूंगी, उनके रिव्यू शेयर करूंगी।
और मैंने मेंस के wardrobe.
को कैसे अरेंज करते हैं वो भी मैंने अपने चैनल पे शेयर किया है। तो कुछ साड़ियों से रिलेटेड कुछ चूड़ियाँ थी, मैचिंग की चूड़ियाँ होती हैं जो हम साड़ियों के साथ ही लेते हैं, उस बॉक्स को मैं यहाँ पे रख रही हूँ अपने साड़ियों के साथ ही। कुछ ज्वेलरी है जो मैं साड़ियों के साथ यूज़ करती हूँ, तो उसको रखने के लिए मैंने एक Organizer बनाया है, वो भी बिल्कुल free of cost, zero cost में मैंने ये वाला Organizer बनाया है। एक पुरानी कुर्ती का यूज़ करके एक हैंगर का यूज़ किया है और एक आटे का पैकेट का पैकेट का यूज़ किया है। बस इन तीन चीज़ों से मैंने ये बहुत ही सुंदर सा Organizer बनाया है। इसे मैं अपने वार्डरोब में ही हैंग करके रखती हूँ और जितनी भी ज्वेलरीज वगैरह होती है जो साड़ियों से रिलेटेड होती है उसे मैं यहाँ पे रखती हूँ। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और मेरे चैनल पे भी आपको DIY वाले प्लेलिस्ट में आपको इस तरीके के काफ़ी सारे Organizer मिल जाएंगे, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में मैंने इसे बना के रेडी किया है। तो देखिए हमारा ये wardrobe कितने अच्छे तरीके से साड़ियों को मैंने ऑर्गेनाइज़ करके रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ज्वेलरी भी ऑर्गेनाइज़ हो गई है और हमारी चूड़ियाँ भी इसमें ऑर्गेनाइज़ हो गई है। तो हैवी सूट्स को कैसे ऑर्गेनाइज़ करना है, उन्हें कैसे फोल्ड करना है, उनकी केयर कैसे करनी है, ये मैं अपने नेक्स्ट पार्ट टू में ज़रूर आपके साथ शेयर करूंगी। video काफ़ी लंबा हो जाता है, इसलिए मैंने यहाँ तक इसे ही इस video को यहाँ पे ही मैं ख़त्म कर रही हूँ, एंड कर रही हूँ। और इसके बाद पार्ट टू में मैं आपके साथ शेयर करूँगी हैवी सूट्स को कैसे हम ऑर्गेनाइज़ करते हैं और बाकी की चीज़ों को मैंने अपने wardrobe में कैसे ऑर्गेनाइज़ किया है। video पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.